वेलकूम है जी स्टूडेंट सार्यादा, सो जैनुवरी इन्टेक दी फाइलिंग जबर्दस त्रीक के रहा है, कैनडा तो रिजल्ट भी बहुत वधिया आ रहे ने, सो आज जी गाल करांगे किदना दे प्रोफाइल्स दे रिजल्ट वधिया आंगे, केड़े केड़े कोर्स तो नो अप्लाई करने चाहिए ने, आज दे साथे गेस्ट ने, सीनियर कंसर्टेंट वीना गोईल जी, बहुत-बहुत स्वागत है जी, नमस्कार शाश्रेकाल सारे आनू, सो वीना जी, रिजल्ट पैटरन में लगदा हूं सारे स्टूडेंट्स ने देख लिया होना है, ह थोड़े हसा अबनाल प्रेजेंट ली, कितना दे प्रोफाइल्स नू, पॉजिटिव रिजल्ट आनगे, ते कोर्सी केड़े केड़े सेलेक्ट करने चाहिए है, क्योंकि इस वक्त, इस स्टेज ते कोर्स सेलेक्शन बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है एको दीपक जी, मैंनों काम करते हैं, चब्वी साल हो चुकिया, तो मैं शुरू तो यह देख्या, जिनना अच्छा कोर्स होगा, तो अनना वीजा चांसेज ज़्यादा होंगे, उनना ही तो अननों अफ़लेटर दे चांसेज भी मुश्किल होंगे रीजन बिंग कि जड़ अच्छा कोर्स हो सब तो ज़्यादा डिमांड्स होंदा है, और सब तो ज़्यादा फास्ट फिलिंग होंदा है जिमे कि तुसी देखो, ज़र तुसी रोबोर्टिक्स ता करो, या आर्टिफिशल इंटेलिजन्स, या साइबर सेक्योर्टी, एक कोर्स सब तो पहला फिलो हो जन्दे, 21 साल भी वीट करना बन्दा है तो जिनना अच्छा कोर्स है उनना जल्दी फास्ट फिलिंग है और वीजा चांसेज भी आल्मोस्ट हंडर परसेंट होंदा है आल्दो वीजा दे उपर और भी बहुत सारे तोड़ एफेक्ट सुन्दे है लाक तोड़ अकेडमिक प्रोफाइल की है तोड़ सब्जेक्ट सिक होई गया तोड़ अपने आयल्ड स्कोर की है या पीटी स्कोर की इस सारी चीजानों मिला के बन्दा है फैमिली इंकम की है ल जड़ी में स्टीम ने नॉन मेडिकल मेडिकल होना वास्ते केड़े कोर्स ने जड़े तुसी रेकमेंड करोंगे जैनवरी इंटेक वास्ते देखो यह मैं नहीं रेकमेंड कर सकते कि तो टुडेंट ती अपनी च्वाइस है ज़ा स्टूडें मेरे को लान दाना आ तुसी की बनना चांदे हो क्योंकि जबरदस्ती कोई चीज दित्ती हो ही न उस्टूडेंट कदी भी इंज्वाई नहीं करेगा और फेल लोग उते जाएगा उते जाएगा तुडेंट से नहीं पुछ दे के मैंनो ओ कोर्स लैदो जीनल वीजा जलदी मिल जवे हर बहुत जादा हों दिया क्योंकि ओ बिजनस दी साइड भी जा सकता है ओ इंजिनरिंग दी साइड भी जा सकता है या पर्टिकुलर और नरी साइंस दे भी कोई सब्जेक्ट लै सकता है और जड़ आज हाल्दी कड़ी चपन देखिए डेट अनलेसिस हो गया क्लाउड कम्प कर लिस्ट शकल हर इंजेनियर दी उत्थे रिक्वाइर्मेंट है दैट मेंस तुसी देख लो कि नॉन मेडिकल वाले बच्चेयां दा किना वास्ट फील्ड है कि हर कंट्री उन्हानों लेना चाही है चाहे ऑस्ट्रेलिया होई चाहे वो न्यूजीलेंड होई चाहे कैनेड मिल दे हैं और वीजा सक्सेस रेट भी अच्छा होंदे हैं और कोर्स से जड़े बस एक है कि अपलाई उन्हाने पहले करना जी सो प्रोविंस नू लेकर थोड़ी की गाइड़न्स रहें कि स्टूडेंट्स नू की प्रोविंस स्लेक्ट करना भी कोई फर्क पाएगा यह त सब्सक्राइब अलबर्टा हो गया सस्कीचवन हो गया नौवा स्कोशिया हो गया निव बर्न्सवीक हो गया इस साइट जड़े स्टूडेंट्स अपलाई कर दे हैं एक साल दा प्रोग्राम कर दे कर नेक्स्ट छे मिन नहीं स्टूडेंट्स पी आर होई है इस तो वकीला नो फीज दे रहा है लंबी-लंबी और यही बच्चाइक जा रहे है जड़ा पी एनपी वले प्रग्राम चे या रीजनल एरिया चे जा रहे है उन रीजनल एरिया दे विच बच्चा जाके डेड़ साल च पी आर हो गया ना नो कोई लंबी चोड़ी वकीला नो देके करूं होर मंगवाया उनने तो मैं हमेशा यही गाइड करूंगी तुसी रीजनल एरिया चे जाओ तुसी सैटलमेंट दी तरफ जाओ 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 जाब अपरचुनिटीज जा तुसी वैंकुवर साइट जान देो रीजनल एरिया दे विचे अन्नी अच्छी जाब अ स्टूडेंट ने वीना जी तुसी जदों काउंसलिंग कर दे हो स्टूडेंट्स नो किना के इजी हुंदा है सारी चीजां स्टूडेंट्स नो समझा आपाना या स्टूडेंट्स दा की टेंपरमेंट हुंदा प्रोविंस सेलेक्शन नो लेकि देखो जेड़ा वी दीपक सब्सक्राइगा तो तुसी रीजनल एरिया चीजा होगी जाओ ऑपर्चुनिटी भी मिलेगी तो नो सैटल्मेंट ऑप्शन भी मिलनगी तो नो पे पैकेजिस भी अच्छे मिलनगे मैं तो नो दर्स दिया मेरा ही स्टूडेंट पालंपुर तो ओ गया सिगा नोवा स्कोश सब्सक्राइब करेंगे तो जड़ी रीजनल एरिया चो बच्चे जान देना उन्हादी सनुकदी कंप्लेंड नहीं हां जड़ी बच्चा केंदा कि मैं अंटारी हो जाना मेरी सिस्टर एंधिया मेरा ममा रंदा चाचा रंदा ऑखली वन वीक दे लिविंग एक्सपेंस सब्सक्राइब करेंगे तो स्टूडेंट्स प्रविंस सेलेक्ट करना आज दी देच बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है जिवेंके वीना जी ने दस्यादा गैप बहुत ज्यादा फर्क है पियार तुसी किन्नी देर चे हुनने हो जे तुसी सई प्रविंस सेलेक्ट कर दियों बहुत ज़रूरी है कि सई कंसल्टेंट एक एक्सपीरियंस कंसल्टेंट तो ही फाइल लगवाई जाए कोई भी सवाल है स्क्रीन दे उपर नंबर डिस्प्ले हो रहा है तुसी कॉल कर स किते हूं बहुत बहुत तानवाद थैंक यू थैंक यू सो मुझ